बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम स्टूडेंट्स। आज मैं आपको बताऊंगा आपने डेटाबेस का बैकअप कैसे लेना है, कैसे रिकवर करना है, कैसे आपने अपने क्लाइंट के लिए किसी सॉफ्टवेयर में ऐसे सेट करना है किसी बटन के बैक के बैक पे एक स्क्रिप्ट कि वो बैक बैकअप के बटन पे क्लिक करा और बैकअप ऑटोमेटिकली हो रहा हो डेटाबेस का और वो क्लाइंट खुद ही उसे रिस्टोर कर सके। पहली बात। सेकंड चीज़ ये कि जैसे कि आप ड्यूरिंग प्रैक्टिस बहुत सारी डेटाबेसेस बना रहे हैं, आपको दोबारा से विंडो करनी पड़ जाए तो आप चाह रहे हैं कि सारी जो मेरी डेटाबेसेस है मुझे न्यू विंडो पे भी शो हों, दोबारा इंस्टॉल करता हूँ तो तो उनके बैकअप कैसे लेने, कैसे रिस्टोर करने हैं। और इसके अलावा आप अपनी बैक अपनी डेटाबेस किसी को शेयर करना चाह रहे हो, अपनी डेटाबेस का बैकअप किसी को शेयर करना चाह रहे हो तो कैसे बैकअप बनाते हैं और वो दूसरी साइड पे कैसे रिस्टोर करेगा, आज इन सारी चीज़ों को हम कवर करेंगे। ठीक है, <clears throat> बड़ा सिंपल सा वे है इसका। Let's suppose कि हम इस टेबल का बैकअप लेना, इस डेटाबेस का बैकअप लेना चाह रहे हैं। अगर मैं इसको एक्सपैंड करता हूँ तो इसके टेबल्स में यहाँ पे मेरे पास ये स्टूडेंट रिकॉर्ड का एक टेबल है। ठीक है, राइट क्लिक करके अगर मैं एडिट टॉप टू हंड्रेड रोज़ में जाता हूँ तो यहाँ पे इसका इसकी वैल्यूज़ भी आ रही हैं। ठीक है, इसका बैकअप लेना नहायत आसान है। आप राइट क्लिक करें डेटाबेस पे, राइट क्लिक करने के बाद टास्क में जाएं, टास्क के बाद आप जाएं बैकअप पे। ठीक है, <clears throat> यहाँ से आके ये इसका बाय डिफ़ॉल्ट एक एड्रेस आ रहा है जहाँ पे बैकअप ने स्टोर होना है। आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं। ठीक है, अपना जो भी एड्रेस आप न्यू लोकेशन देना चाह रहे हैं, अगर आप ब्राउज़ करें तो बाय डिफ़ॉल्ट ये सी ड्राइव के अंदर बैकअप का एक फ़ोल्डर है, वहाँ पे जाके बैकअप स्टोर कर रहा होता है। लेकिन आप चाहें तो इसकी लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं चेंज कर रहा हूँ डी ड्राइव में जाके किसी फोल्डर, जैसे एस का फोल्डर है मेरे पास एक, तो मैं उधर सेट कर रहा हूँ। साथ में आपने बैकअप का नेम देना है कि किस नेम से आप सेव करना चाह रहे हैं। जैसे कि मैं एस यू डेटाबेस का बैकअप ले रहा हूँ तो मैंने S U dot B A K इसकी एक्सटेंशन है बैकअप की, डॉट बी ए के। इसको मैंने ओके किया, यहाँ पे फिर ओके प्रेस कर दिया, ये एड्रेस यहाँ पे सेव हो गया। उसके बाद जी ठीक है, साथ में आप इसका स्क्रिप्ट यहाँ से जनरेट कर सकते हैं, script action to new query window. ठीक है, अब आपकी अपनी मर्ज़ी है, चाहे यहाँ से ओके प्रेस करें और बैकअप ले लें या इस स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट कर दें तब भी बैकअप हो जाएगा। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा सेट कर देता हूँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो इसमें भी वही सारी चीज़ें हैं कि बैकअप किस नेम से सेव होगा, ठीक है, कहाँ पे सेव होगा, ये सारी चीज़ें, कहाँ पे सेव होगा, ये उसका एड्रेस आ रहा है, किस नेम से सेव होगा, ये उसका नेम आ रहा है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट करूँ तो भी बैकअप चला जाएगा, और अगर मैं ये जी यू आई के थ्रू ओके करता हूँ, ठीक है, तो तब भी इसका बैकअप हमारे पास आ जाएगा।
ठीक है। तो अगर आपने खुद लेना हो बैकअप तो बड़ा आसान है, यहाँ पे ओके कर दें। अगर आपने किसी सॉफ्टवेयर में सेट करना है कि वहाँ पे एक ख़ास बटन हो, वहाँ पे बैकअप पे क्लिक हो तो ऑटोमेटिकली बैकअप जनरेट हो जाए, तो ये स्क्रिप्ट सेम टू सेम आपने कॉपी करके वहाँ बटन के बैक पे सेव कर देना है। मैं कोडिंग का बता रहा हूँ, जब आप विंडो फॉर्म एप्लीकेशन या वेब एप्लीकेशन की तरफ मूव करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे क्यूरीज बैकअप के लिए कौन सी क्यूरी यूज़ करनी, तो ये क्यूरी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ओके किया, और ये जी backup of database S U completed successfully. अगर मैं जाके इसे वेरीफाई करना चाहूँ तो मैं वो भी कर सकता हूँ कि एसक्यूएल जी ये बैकअप मेरे पास आ गया। इसके अलावा मैं ये थ्रू स्क्रिप्ट भी बैकअप ले सकता था, मैं इसको भी रन करके दिखाता हूँ। Let's suppose कि मैंने इसके अलावा किसी और डेटाबेस का बैकअप लेना है, जैसे मैं ये ज्वाइंस वाली डेटाबेस का बैकअप लेना चाह रहा हूँ, ठीक है। मैंने कॉपी किया और एस यू को रिप्लेस कर देना, कंट्रोल एच प्रेस करेंगे तो ये रिप्लेस कर रहे हैं हम इसको ज्वाइंस कि जहाँ जहाँ एस यू आ रहा है, एस यू पहले वाली डेटाबेस का नेम था ना, उसको रिप्लेस कर दो ज्वाइंस के साथ, ये हमारी न्यू डेटाबेस का नेम है। यहाँ से रिप्लेस ऑल कर दिया, वैसे तो तीन जगह था, हम खुद भी पेस्ट कर सकते थे, लेकिन ये ज़्यादा मुनासिब तरीका है, इसमें गलती की गुंजाइश नहीं रहती कोई भी। ओके किया, ठीक है, यहाँ से मैंने क्लोज़ किया, यहाँ पे एक्सक्यूट कर दिया, तो हमारी दूसरी डेटाबेस का बैकअप भी उसी लोकेशन पे जाके स्टोर हो गया ज्वाइंस के नेम से। आपने देखा मुझे इसका बैकअप, न्यू डेटाबेस का बैकअप लेने में तकरीबन कोई दस सेकंड लगे होंगे, ठीक है। तो इसी तरह सारी डेटाबेस बेसिस का बैकअप आप लेते ले सकते हैं इस स्क्रिप्ट के थ्रू, और चाहें तो राइट क्लिक करके वही एस एम एस के थ्रू आप कर सकते हैं, S Q L management studio के थ्रू। अच्छा जी, हमने बैकअप तो ले लिया, इसको हम रिस्टोर कैसे करेंगे, इसका वे हमने देखना है। रिस्टोर करने के लिए आप डेटाबेस पर राइट क्लिक करेंगे, रिस्टोर डेटाबेस में आएंगे। रिस्टोर डेटाबेस में आने के बाद जहाँ पे बैकअप पड़ा है आप जाएंगे डेटाबेस में, जहाँ पे बैक, बैकअप आपका मौजूद है, सॉरी आप जाएंगे डिवाइस में, क्योंकि बैकअप हमारा डिवाइस में है, हार्ड डिस्क में हमारी, ठीक है। यहाँ से ब्राउज़ किया आपने, ब्राउज़ करने के बाद उसका पाथ ऐड करना है, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट वैसे ही ये सी ड्राइव में जाता है, आपने बताना है कि जहाँ पे आपने बैकअप रखा हुआ है, जैसे मैंने डी ड्राइव में एस क्यू एल फोल्डर में रखा हुआ है, इसको ओपन करें। मैं ये S U S U Superior University वाली डेटाबेस का बैकअप रिस्टोर करना चाह रहा हूँ, मैंने ओके किया, ओके किया, ठीक है। इसका स्क्रिप्ट जनरेट करना चाह रहा हूँ तो भी मैं कर सकता हूँ, लेकिन अभी मैं स्क्रिप्ट की बजाय यहाँ पे देखें ज़रा, एस यू के नेम से ऑलरेडी मेरे पास डेटाबेस है, या तो मैं इसका नेम चेंज कर लूँ या मैं इसको डिलीट करके रिस्टोर कर लूँ, ठीक है। जैसे कि मैं अभी इसका नेम चेंज कर देता हूँ, एस यू थ्री कर देता हूँ, ठीक है। बैकअप का मैंने डेटाबेस का नेम चेंज कर दिया। अब क्या बनेगा, क्या होगा यहाँ पे कि न्यू डेटाबेस बनेगी और ये बैकअप उसमें रिस्टोर हो जाएगा। अगर मैं चाह रहा था कि वो सेम टू सेम आए तो मुझे फिर इसको डिलीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो दो ऑप्शन है मेरे पास, या तो मैं इसको डिलीट करके एस यू के नेम से ही रिस्टोर कर लूँ, या अगर मैं इसको नहीं डिलीट करना चाह रहा तो मैं उसकी डेटाबेस के नेम में थोड़ा चेंज कर दूँ ताकि न्यू डेटाबेस बन के उसमें डाटा रिस्टोर हो जाए, ठीक है। उसके बाद अगर जनरल फाइल अगर फाइल्स में जाएँ तो इसकी दो फाइल्स बन रही होती हैं बैकअप की, जो रिस्टोर हो रहा होता है दो फाइल से रिस्टोर हो रहा होता है, एक इसकी M D F master data base file और सेकंड इसकी होती है L D F log database file. Master database file में सारी डेटाबेस का डाटा होता है, लॉग डेटाबेस फाइल में उसका पूरा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। उसके अलावा ऑप्शंस में जाके हाँ ये चीज़ आपने टेल लॉग बैकअप को अनचेक कर देना, ठीक है। जनरल में ठीक है, स्क्रिप्ट हम साथ में जनरेट कर देते हैं न्यू क्यूरी एडिटर विंडो में, ठीक है। अगर हम बैकअप को रिस्टोर करना चाह रहे हैं तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम या तो हम इस क्यूरी को रन कर दें, इस स्क्रिप्ट को रन कर दें, या फिर हम क्या करें, आ, या फिर हम उधर से एसएमएस के through S Q L management studio के थ्रू हम उसको रिस्टोर कर लें। ये हमारी चॉइस है, जैसे हम करना चाहें, ठीक है। ओके, मल्टी लाइन में भी लेके आना ज़रूरी नहीं था, आप सिंगल लाइन में भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। बस मैं अब आपको उसके थोड़े बिल्ट इन कीवर्ड दिखा रहा था जिसके आगे एड्रेसेस वगैरह उसके चल रहे थे, ठीक है जी। ओके ओके ओके, मैंने यहाँ से ओके किया। देखिए एस यू थ्री के नाम से कोई यहाँ पे बैक डेटाबेस नहीं थी। अब ये डेटाबेस रिस्टोर होगी, database S U three restored successfully, okay किया हमने इसको, और जी ये हमारे पास आ गई डेटाबेस। अगर ये ना आए तो आप सिंपल राइट क्लिक करके रिफ़्रेश करेंगे तब आपको शो हो जाएगी, ठीक है। तो एस यू थ्री अगर मैं इसको एक्सपैंड करता हूँ, टेबल्स में जाता हूँ तो देखें वही टेबल हमें शो हो रहा है। अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ एडेड टॉप 200 रोज़ में तो मुझे डेटाबेस के बैकअप में स्ट्रक्चर के साथ डाटा भी आ रहा है, ठीक है। ओके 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 ओके, और इस क्यूरी के थ्रू भी मैं बैकअप को रिस्टोर कर सकता था। Let's suppose कि अगर मैं, मैं इसको राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ, डिलीट करने के लिए साथ में आपने क्लोज करने, उसके ऑल कनेक्शन जो चल रहे हैं इसको क्लोज करने के लिए यहाँ पे आप चेक करते होते हैं। ओके किया तो, तो देखिए वो डेटाबेस एस यू थ्री मैंने डिलीट कर दिया और इस स्क्रिप्ट के थ्रू मैं उसको लेके आना चाह रहा हूँ। तो मैंने एग्जीक्यूट किया ओके, ये स्क्रिप्ट रन कर गया। एस यू थ्री के नेम से हमारे पास डेटाबेस नहीं आई, तो क्या करना है आपने, आपने डेटाबेस पे जाना है, राइट क्लिक करना है, रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने पे ये आपको डेटाबेस शो होगी। इसको मैं एक्सपैंड करता हूँ, टेबल्स में जाता हूँ, ठीक है, और राइट क्लिक करके एडिट टॉप 200 रोज़ करता हूँ, ठीक है। तो सारी जो भी जितने टेबल्स होंगे वो उनका स्ट्रक्चर भी आ जाएगा, उनकी वैल्यूज़ भी आ जाएगी, उसका डाटा भी आ जाएगा। अब ये जो स्क्रिप्ट है ये रिस्टोर करने के लिए है। आपने किसी वेब एप्लीकेशन जो आपने क्लाइंट को बना के दी है, ठीक है, या ठीक है कोई कोई एप्लीकेशन बना के दी है, उसमें आपने डाटा को रिस्टोर करवाना है, तो वहाँ आप बेसिकली एक बटन बनाएंगे रिस्टोर का। जब क्लाइंट ने बैकअप लेना होगा वो रिस्टोर बटन पे क्लिक कर देगा। उस बटन के बैक पे स्क्रिप्ट कौन सा चल रहा होगा, ये चल रहा होगा, ठीक है। तो आपको अब समझ आ गई कि आपने जब डेवलपमेंट करनी है तब क्लाइंट को कैसे फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है डाटा डाटा का बैकअप लेने में और स्टोर रीस्टोर करने में। और आपको खुद भी समझ आ गई कि मैंने खुद अपनी डाटाबेस का बैकअप कैसे लेना है, रीस्टोर कैसे करना है। और किसी फ्रेंड को शेयर करना है तब भी ये वे है कि आप अपने फ्रेंड को या फ्रेंड को या क्लाइंट को अपने शेयर करना है, आप सिंपल उसको ये बैकअप ईमेल कर देंगे, वो अपनी साइट पे इसी प्रोसेस के थ्रू रीस्टोर कर लेगा अपने पास, ठीक है। तो आज आपने सीखा कि कैसे आपने डाटाबेस का बैकअप लेना है, ठीक है, कैसे रिस्टोर करना है, कैसे आपने जीयूआई के थ्रू बैकअप लेना है, कैसे आपने स्क्रिप्ट के थ्रू बैकअप लेना है, कैसे आपने जियो जीयूआई के थ्रू रिस्टोर करना है बैकअप, कैसे आपने स्क्रिप्ट के थ्रू रिस्टोर करना है। और इसकी एक और मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा, उसमें स्क्रिप्ट के थ्रू बैकअप कैसे लेते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। इसको ज़बरदस्त इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।